जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज हम आपको एक नया वीडियो दे रहे हैं। ये मैं आपको होली के उपलक्ष्य में दे रही हूँ और होली पे आप क्या प्रयोग, क्या टोटके कर सकते हैं वो मैं आपको कुछ बताऊंगी। होली के बहुत सारे लाभ होते हैं। मैंने पिछले साल जब वीडियो बनाए थे होली के ऊपर, बहुत बहुत अच्छे अच्छे हैं, अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ज़रूर मिल जाएंगे। सभी बड़ों को प्रणाम करती हूँ, छोटों को प्यार, और जो मेरे हम उम्र हैं उनको भी बहुत बहुत प्यार और आशीर्वाद। भगवान से करती हूँ, ऐसे प्रार्थना करती हूँ कि आप सबके लिए बहुत बहुत अच्छा है वो सोचें और करते रहें और आप लोग हमेशा खुश रहें, खुशहाल रहें। आज मैं आपको बताऊंगी एक प्रयोग जो है, एक क्या तीन चार प्रयोग हैं। तो सबसे पहले होली है, इस बार उनतीस तीस जो मार्च है उसमें पड़ने वाली है और होली का टाइम के लिए ज़्यादा नहीं रह गया है। होली की खास विशेषता होती है कि होलिका पड़ती है पूर्णमासी के दिन। और पूर्णमासी क्या है, यानी कि जिस चंद्रमा पूरा होता है। दीपावली की खासियत होती है कि दीपावली पड़ती है अमावस्या में, यानी कि जब चंद्रमा होता ही नहीं है, बिल्कुल शून्य होता है। और होली पे चंद्रमा पूरा होता है, यानी कि पूरे तेज के साथ होता है। दोनों ही टाइम पे जब हम किसी खास मनोकामना के लिए प्रार्थना करते हैं तो वो अवश्य पूरी होती है, चाहे वो होली हो या दिवाली हो। पिछले वर्ष मैंने कुछ प्रयोग करवाए थे लोगों को और मैंने वीडियोस भी डाले थे, तो कुछ लोगों ने अपनी मनोकामना को बोलकर सिक्के जो हैं डाले थे। जैसे मैंने बताया होलिका के अंदर डाले थे, तो उनकी कामनाएं किसी की तीन दिन में, किसी की पंद्रह दिन में, किसी के दो महीने में पूरी हो गई, लेकिन सभी की तीन दिन चार चार महीने में पूरी हो गई थी। तो आज मैं आपको उसी श्रेणी में कुछ खास बताने जा रही हूँ। और Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान को द सीक्रेट ऑफ शिक्षा तंत्र मंत्र Astro Sandhya Saxena मेरे तीन चैनल हैं, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। आज मैं आपको भगवान से जुड़े हुए कुछ प्रयोग बताऊंगी जो होली के हैं, लेकिन इससे पहले कुछ सावधानियां। होली पूर्णमासी के दिन पड़ती है और पूर्णमासी का मतलब होता है चंद्रमा और चंद्रमा से मतलब होता है सफ़ेद। तो सबसे पहले तो जिस दिन होलिका जलती है, जिस दिन होलिका की रंग खेला जाता है, उन दोनों दिनों में आपको ध्यान ये रखना है कि आप कोई भी मीठी चीज़ ना खाएं, खासतौर पे मिठाई। सफ़ेद रंग की मिठाई को उस समय आपको अवॉइड करना है। खासतौर पे अगर आपको सफ़ेद मिठाई कोई गिफ्ट में दे दे, क्या दे खा लो, बर्फी वर्फी खिला देता है, तो उसको अवॉइड कीजिए प्लीज़, क्योंकि उस दिन सबसे ज़्यादा तंत्र सफ़ेद मिठाइयों पे ही होता है। और यदि कोई आपको सफ़ेद रंग की मिठाई आपको दे रहा है, अगर आपका अपना है तो कोई बात नहीं, लेकिन जहां आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो मीठे रंग की कोई भी मिठाई आपको पूर्णमासी पे यानी छोटी होली पे और बड़ी होली पे नहीं खानी है, ठीक है। ये मेरे सारे फॉलोवर्स के लिए हैं जो मुझे मानते हैं, बिल्कुल नहीं खाना है आपको। और पूर्णमासी के दिन सफ़ेद रंग पे ही सबसे ज़्यादा असर आता है, तो वाइट कपड़े भी थोड़े से कम ही पहनिएगा, क्योंकि होली रंगों का त्यौहार है, तो आप कलरफुल कपड़े पहन लीजिएगा। सफ़ेद चीज़ों पे उस समय तंत्र का सबसे ज़्यादा असर होता है, तो यदि आपके पीछे कोई पड़ा होगा और आप सफ़ेद चीज़ों को पहनते हैं तो आप पे तंत्र का असर ज़्यादा हो सकता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तीसरे नंबर पे आपको क्या करना है, जब आपके वहाँ होली होगी उस समय, उससे पहले आपको जो जो जगह समझ में आती है, जैसे आपके पास एक दुकान है, आपका एक प्रतिष्ठान है, कोई व्यवसाय है, आपका अपना घर है, एक गैराज है, आपके पास घर में भी आपका कोई प्राइवेट रूम बना हुआ है, यानी कि कुछ ऐसी जगहें जहाँ पर आपको लगता है कि ये जगहें जो हैं ब्लेसफुल होनी चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इसमें कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, अगर किसी ने इसमें कुछ बोला है, हाई हुई कर रखी है तो हट जाए, तो आपको फिटकरी के कुछ टुकड़े ले आना है और हर जगह पे रख देना है। एक आपने दुकान पे रख दिया, एक आपने अपने घर के मंदिर में रख दिया, एक आपने अपने घर में रख दिया, एक आपने अपने लिविंग रूम में रख दिया, एक आपकी कोई गैराज है उसमें रख दिया। तो ऐसे जहाँ जहाँ आप प्रतिष्ठान है, आपकी कोई कंपनी है, आपकी कोई फैक्ट्री है, उसमें रख दिया। तो आपको इस तरह से जगह जगह पे दो दिन पहले फिटकरी के टुकड़े छुपा देने हैं। फिर छोटी होली जब आएगी और जिस समय होलिका जलेगी, तब आपको वो सारे टुकड़े लाकर और बोलना है कि मेरे घर, परिवार, ऑफिस, प्रतिष्ठान और बिजनेस वगैरह जो भी आपने जहाँ जहाँ भी छुपाया है, वहाँ पे जहाँ जहाँ पर जो जो भी नकारात्मक ऊर्जा थी उसको आज मैं इस होलिका के साथ धा करता हूँ, ढम। तो धा कर दीजिए। इससे क्या होगा, जो भी नकारात्मक शक्ति आपके आसपास थी और आपके घर में थी, ऑफिस में थी, इधर थी उधर थी, वो सब खत्म हो जाएगी। और ये ऐसी शक्तियाँ भी हैं जैसे किसी ने बाकायदा आप पे कुछ करवा ही दिया, तंत्र क्रिया से किसी ने मतलब कुछ बड़ा काम करवा दिया, वो भी खत्म हो जाएगा। दो प्रयोग आपको ये मैंने बता दिए। तीसरे प्रयोग के रूप में होली पे आप और क्या कर सकते हैं, होली वाले दिन जिस दिन होली जलेगी उस दिन आपको भगवान शिव को जो है कोई भी जो सफ़ेद मिठाई हो उसको आपको भगवान शिव को भेंट चढ़ाना है, माता पार्वती को चढ़ाना है। और उनके ऊपर सफ़ेद रंग का जो धागा होता है, पंडित जी से पूछेगा, होता है वाइट रंग का एक जैसे जनेऊ होता है ना, जनेऊ वाइट रंग का होता है, उसी टाइप का जनेऊ ले लीजिए या कोई ऐसा डोरा ले लीजिए मोटा सा, उसको आप भगवान शिव और माता पार्वती से सात बार इस तरह से दोनों को जोड़े में बंधवा दीजिएगा। जैसे शिव जी और पार्वती की फ़ोटो लगी हो, सॉरी मूर्ति लगी हो, कोई फ़ोटो, आपको उस पर घुमाना है सात बार अपनी मनोकामना को बोलते हुए। कोई भी प्रयोग चाहे किसी भी दिन का होता हो, आपने यूट्यूब पे कहीं पे भी पढ़ा हो, पर्टिकुलरली उसको होली पे जिस दिन जलती है होली, उस दिन करना है, टाइम और डेट को देखकर। जैसे पूर्णमासी कब लगेगी उस टाइम को देखकर, समझ रहे हो? अगर होली वाले दिन में पूर्णमासी दस बजे लग रही है तो दस के बाद ही करना है, पूर्णमासी को देख के करोगे, उससे पहले मत कर देना, ठीक है? जैसे कि हमारे घर में एक मैडम काम करती हैं, तो वो सुबह सुबह नहीं आई थी जिस दिन दिवाली थी। तो मैंने कहा भाई तुम सुबह काम पे नहीं आई, तो उसने कहा कि जी हम आज अमावस पूजने चले गए थे। मैंने कहा अमावस पूजने कहाँ चली गई? तो कहने लगी कि वो दिवाली नहीं है। मैं कहा तुम्हें किसने कहा आज अमावस है? तो कह रही सब कह रहे थे अमावस है, अमावस पूजने गए थे। <laughs> मैंने कहा तुम तो चौदस पूजा ही। तो कहने लगी क्यों? मैं कहा इसलिए क्योंकि अमावस तो दोपहर में ढाई बजे से लगेगी, <laughs> तुम अमावस पूजने कहाँ चली गई थी? <laughs> तो कि चौदस को पूजा ही अमावस के नाम पे। कहती अरे दीदी मेरे से तो गलती हो गई। मैंने कहा फिर पूछना तो या ना, घर में इतनी बड़ी पंडितानी बैठी है, जगह जगह घूम रही हो, तो उसका जरूर ध्यान रखना कि आप जो पूजा पाठ करने जा रहे हो पूर्णमासी लग गई ना, कहीं बेटाइम मत चले जाना। और हाँ, कभी भी कोई काम करते हो तो राहु काल का ध्यान रखा करो। आजकल तो पता चल जाते हैं कि राहु काल कब है कब नहीं है। तो ये मैंने आपको कुछ प्रयोग बताए हैं, इसको कीजिएगा और भगवान श्री करते हैं आप सबका भला करें, <clears throat> नारायण आप पे कृपा करें। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सब बहुत बहुत खुश रहिए। धन्यवाद।